खाना हैं पेट में कुछ गलत चला भी गया तो उसे के से बाहर निकालना हैं। इनके बारे में जानकारी होना आवश्यक है। हमारे आमाशे का साईज एक मुठी जितना होता है। ध्यान दीजी दोस्तों इसी में हमारा सारा भोजन इकटा होता है। ये आमाशे है छोटा पर ये अपने आकार से 3-4 गुना बड़ा हो सकता है क्योंकि ये थेली नूमा है इस जगे हमारा भोजन लगभग 5-6 गंटे के लिए रुपता है अब आगे थोड़ा ध्यान से समझे जब सुबे सुबे हम खाली पेट होते हैं तो आमाशे सीकुडसा ज जाता है इस त्रक्ति ड़कार द्वारा हमारा आमाशे हमेचे तावनी देता है कि अब त्रिप्ति हो गई है खाना बंद कर दिया जाए क्योंकि आमाशे आदा तो भोजन से बढ़ता है और आमाशे का एक चोटाई भाग 5 रसों से बढ़ता है अब बाकी बचा एक करने के लिए मेकनिकल एक्शन मन्थन किरिया होती है जो भोजन को हजम करने में मदद करती है इसको आप इस सरल उदान से भी समझ सकते हैं जैसे कि अगर हम मूँ को पानी से पूरा भर लेंगे तो कुला नहीं कर सकते और मटके को दही से पूरा भर लेंगे तो दही का बिल पूर तकार द््वार के सिरे अप बनिभा कुर सब्सक्राइए फ्र्वकरा पूर सुद्पन को सब्सक्राइए पूर मे कुर्द लेकिन नहीं Xuंको नियुकर नहीं व्यांतों नियुक्या, चीन देज उस एसिड को आमाशे में जाने के लिए जगे नहीं मिलती क्योंकि आमाशे को तो हमने पेले ही पूरा भर लिया है अब वह एसिड आमाशे के उपर के भाग में भोजन नली में ही पढ़ा रहता है एसी अवस्था वाले व्यक्ति कहते रहते हैं कि उनको जलन एसिडिटी होती है या उनके शुरीन में तेजाब बन रहा है अब आगी की कानी और खतरनाक है आमाशे में जो भोजन उपर तक हमने ठसा ठस भर लिया उसकी दशा एक बंद डिबे जैसी हो जाती है अब ना तो इसको पाचकरस मिलने वाले और ना ही मन्थन किरिया के लिए जगे अब ऐसी रूप में अनुभव करते हैं और कुछ गेस का भाग आमाशे के उपर के तरफ मुह से बाहर निकलता है यह जब उपर आ रही होती है तो बोजन नली में मौजूर एसिड के साथ मिलकर हमारे मुह में आती है जिसको हम कहते हैं खटे डकार आना खाते हम गुलाब जामुन है हमें आने चाहिए मीठे डकार किन्तु आ रहे हैं खटे डकार जरा सोचिए अगर व्यक्ति त्रप्ती डकार आते ही बोजे लेना बंद कर दे तो उसे गेस और तेजाब का अनुभव नहीं होगा अगर व्यक्ति त्रप्ती डकार आने के बाद भी खाना बंद नहीं करेगा तो जीवन पर गेस और तेजाब उसका पीछा नहीं छोड़ने वाला चाहे वे व्यक्ति जीवन पर एंटा से चूरन वगेरा लेता रहे आप इस बात को ना भूले कि संसार की लगबग 80% आबादी गेस और तेजाब के रोक से पीडित है ये थी तीन तरेकी डकार त्रिप्ती डकार, पूर्ण डकार और खट्टी डकार एक चोथी डकार बचती हैं भूग डकार भोजन लेने के लगबग 5-6 गंटे बाद हमारा आमाशे भोजन को नीचे छोटी आत में धकेल देता है चाहे भोजन पचा हो या सडा हो भोजन को 5-6 गंटे के अंदर आमाशे से निकलना ही पड़ता है जब हमारा आमाशे खाली हो जाता है तो वह दोबारा सीकुरता है और उसमें से कुछ वायू हमारे मूँ में आती है जिसको भूग डकार कहा जाता है इस डकार में दुरगंद या स्वाद नहीं होता जब ये आती है तो शरीर में अलग किस्म का हलकापन होता है इसका नाम भूग डकार है परन्तु इसका यह मतलब नहीं कि डकार आने पर तुरंद खाना शुरू कर दिया जाए इस डकार द्वारा हमारामा शेख हमें ये कहना चाता है कि आपने जो उसे हाजमे का काम दिया था उसको पूरा करके वे अभी अभी खाली हुआ है उसे अब कुछ समय के लिए आराम के आवशकता है भूग डकार आने के लगबग एक दो गंटे बाद जब कड़क भूग का एसास हो तब ही दोबारा खाना चाहिए इन चार तरह की डकारों में तरप्ती डकार और भूग डकार का अनुभव हर व्यक्ति को होना चाहिए पूर्ण डकार और खट्री डकार बिल्कुल नहीं आने चाहिए अब काफी लोग ऐसे हैं जिनको तरप्ती डकार का अनुभव ही नहीं होता ऐसा उनके साथ होता है जो दिन में बार बार कुछ न कुछ खा रहे होते हैं बार बार खाने की वज़े से आमाशे 24 गंटे फैला ही रहता है क्योंकि उसको सिकुडने के लिए समय ही नहीं मिलता जिसकी वज़े से आमाशे की लचक खतम हो जाती है एसी हालत में त्रिप्ती डकार का अनुभव नहीं होता अगर आमाशे सिकुडता है तो ही उसमें शुदवायू किट्टी होती है जो के डकार की रूप में बहार आती है अब ऐसी इस्थिती में भोजन लेते समय थोड़ी भूग बाकी रख कर भोजन लेना बंद कर देना चाहिए भोजन लेते समय शुरू शुरू में तो मालूम ही नहीं पढ़ता कि पेट में कुछ जा रहा है पर जैसे ही आपको मालूम पढ़ना शुरू हो जाए हलका सा भारीपन आने लग जाए तब तुरंत भोजन छोड़ देना चाहिए फिर ये मत देखना कि मुझे तो ये पूरा खतम करके ही थाली से उतना है थाली में उतना ही लो जिससे आपको लगे कि इतना मेरे लिए काफी है पेट से जोरी नहीं करनी है इस बात का विशेश द्यान रहे दोस्ता बहुत मेहनत के बाद ये वीडियो तैयार किया गया है आपका एक शेर किसी के भी जीवन में परीवलतन ला सकता है हर व्यक्ति के लिए ये जानकारी बहुती लाब परद है इसे वाट्सअब, फेस्बुक, इस्टाग्राम के जर्ये लोगों तक जरूर पहुँचाए तो इसी के साथ उम्मीद करता हूँ कि आपको यह वीडियो पसंद आया हो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले धन्यवाद